नमस्कार मैं हूँ आपकी दोस्ट और होस्ट काउशी क्या आपने कभी सोचा है कि जब जंगल में पौधे और जानवर मर जाते हैं तो फिर क्या होता है? यही सवाल अकसर सुधा के मन में भी उड़ता है तो चलिए इस एपिसोड में सुनते हैं कि सुधा को इसका जबाब कैसे मिलता है? आपके अपने सावुदाइक रेडियो कनेक्ट एफेम 107.8 पर जी हाँ, रेडियो कनेक्ट जो जनता से चुड़े डिरेक्ट वही है सामुदाइक रेडियो कनेक्ट मा, आप मुझे इतनी दूर सूपर मार्केट तक क्यों लेकर आई है? चल चल कर मेरे पैरों में इतना दर्द हो गया है, मैं ठक गई हूँ सुधा मैं रोज आना चलना चाती थी, ताकि मैं अपना वजन कम कर सकूँ पर घर के काम काजो की वज़ा से मुझे समय ही नहीं मिलता था पर अब मैंने सोचा है कि मैं रोज थोड़ी देर जरूर पैदल चलूँगी इसलिए हम सूपर मार्केट चल कर आये हैं, इसमें एक साथ दो काम हुए कैसे मा? एक तो चलते चलते घर का ज़रूरी समान भी खरीद लिया और पैदल चलने से मेरा वजन भी कम हुआ देखो दोनों मा बेटी एक साथ वाक करती भी कितनी अच्छी लग रही है अच्छा, आप तो अपना वजन कम कर रहे हैं, पर मेरा क्या होगा? सच में मा में बहुत थक गए हूँ, इससे अच्छा तो मैं घर पर ही रहती तो ठीक रहता सुधा, जितना तुम चलोगी, उतना सेहत मन्द और एक्टिव रहोगी, आई बात समझ में? वो तो ठीक है मा, पर यहाँ बहुत कंदगी है, यहाँ बद्बू मुझसे सहन नहीं हो रही है हाँ, है तो सही बद्बू, चलो जल्दी से अपना रुमाल निकालो और अपनी नाक उससे ढखलो, यहाँ मुझे बहुत सारे कउओं की भी आवास सुनाई दे रही है अरे मा, वो देखो, वहाँ शायद एक जानवर मरा हुआ है, और बहुत सारे कउओं उस पर हमला कर रहे है हम, लगता है कुट्ता मरा हुआ है, जरूर किसी गाड़ी ने इसे रौन दिया होगा कउओं उस पर हमला नहीं कर रहे हैं, बनकी वे मरे हुए जानवर का मास खार रहे हैं वही उनका भोजन होता है क्या? अरे, ये तो ठीक नहीं है इसमें क्या ठीक नहीं है सुधा? और क्या तुनको अच्छा नहीं लग रहा है? दरसल इन जीवों को मुर्दा खोर यानि स्क्वेंजर्स कहा जाता अंग्रेजी में अगर ऐसा ना हो तो हमारी धर्ती मरे हुए पौधों और जानवरों से भर जाएगी यह मृत जानवर और पौधे ही इनका भोजन है ठीक है पर मुझे यह ठीक अभी भी नहीं लगता मा अरे बात को समझो बेटा जंगल में कववे, गीदर, लूम्बडी कुछ ऐसा ही उधारण है जो अपने लिए भोजन मरे हुए जानवरों से प्राप्त करते हैं चाँ? और इसके इलावा मरे हुए जानवरों और पौधों पर बेक्टीरिया और फंगी जैसे डीकंपोजर भी कारे करते हैं ताकि उनके अफशेश चल्दी से मिट्टी में मिल जाएं क्या तुमको समझ में आ रहा है सुधा जो मैं कह रही हूँ? हाँ मा, समझ आ रहा है लेकिन मा, एक बात बताईए क्या नदियों और महासागरों में भी मुर्दा खोर यानि स्केवेंजर होते हैं? जरूर होते होंगे तुम अपनी स्कूल लाइबरेरी में किताब लेकर इसके बारे में विस्तार से पढ़ना और फिर मुझे बताना तो क्या ऐसा करने के लिए आप आज सूपर मार्केट से मेरे लिए एक चोकलेट खरी देंगी? तो मैंने तो तुम्हें मुर्दा खोरो यानि स्क्वेंजर के बारे में बताया तो तुम मुझे को क्या देने वाली हो इसके बदले में? आपके गाल पर एक किस? मेरी बेबी सुधा, मेरा बच्चा देनिक जीवन में विज्ञान यह स्पोकन टुटोरियल IIT Bombay द्वारा सामुदायक रेडियो कनेक्ट FM 107.8 पर प्रस्तुत किया गया जनता से जुड़े डिरेक्ट यही है सामुदायक रेडियो कनेक्ट क्या आपने कभी काला कववा देखा है? यदि हाँ, तो वो क्या कर रहा था? हमें हमारे वाट्साप नमबर 981-316-4542 पर मेसेज करके बताएं धन्यवाद